दोस्तों, ONDC, Open Network for Digital Commerce, क्या है, कैसे वहत करेगा, और क्या यह revolution लाने वाला है इंडिया e-commerce इंडस्ट्री में, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, बहुत ही short में देखेंगे, सो बेसिकली इससे related बहुत ही लोगों के confusion है, कि यह एक platform कैसे रहने वाला है, इसके methodologies कैसे रहेंगी, यह कैसे किस प्रकार से work करेगा, किस प्रकार से helpful रहेगा, sellers के लिए, local sellers के लिए, MSMS के लिए, और जो भी vendors है, जो भी local vapor हैं उनके लिए, आशान भाशा में आपको अगर ब digital payment systems है, similarly ONDC भी इंडिया का एक digital commerce platform होने वाला है, अगर आपने देखा होगा दोस्तों, तो कई सालों से, almost 2018 की बात है, 2018 में जब e-commerce की इंडस्ट्री 22-20 billion dollar की इंडस्ट्री थी, वो ही predict किया जा रहा है कि 25-26 तक ये इंडस्ट्री 200 billion dollar क्रोस करके चले जाएगी, तो Amazon, Flipkart, ये जो players है न, इनकी monopoly हो चुकी अपता, इनके पास में इतना जादा user base आ चुका है customers का, इतना जादा monopolistic कर दिया है इन्होंने market को, कि आप अगर sale करने जाते हो Amazon या फिर clipkart पे, तो आपको वो ही products दिखेंगे, जो product इनका AI या फिर ये चाहते है, जिन product को sale करना, वो ही sale हो बया seller है, उसको sale नहीं मिलता है, इसी को bifurket करने के लिए, इसी को ही unbiased कर रहे के लिए, क्योंकि अभी biased है, ये पूरा system biased है, Amazon पे, flipkart पे, बड़े-बड़े vendors आते हैं, huge inventory होने के बाद में, उनका ही sale rapidly grow होता है, बट हमें बहुती slow growth मिलती है, जो भी छोटे vendors हैं उनको, इसी system को government of India ने analyze किया, लगबग 4-5 साल से analyze करने के बाद में, unit का एक गठन किया है, 7-10 members का, जो ONDC को handle करेंगे, जो भी ONDC को operate करने वाले, तो इसमें यही होंगा, एक similar, एक UPI में हम लोग payment करते हैं, instant payment हो जाता है, हमारे phone number के through, because हमारा, हमारे पास में जैसे की दोस्तों, आधार कार्ड है, unique identification है, all over the world एक unique identity create करता है हमारा, similarly UPI है, UPI एक payment system है, जो की अलग-अलग network के साथ में integrated है, like अलग-अलग platform के साथ में integrated है, Amazon के साथ में, Snapdeal के साथ में, Flipkart के साथ में, अलग-अलग platform के साथ में integrated है, जिससे हम लोग payment करते हैं, किसी भी vendor को, किसी भी seller को instantly, similarly ONDC भी इसी टाइप से work करने वाला है, ONDC के साथ में, अलग-अलग platforms को integrate किया जाएगा, और फिर उसके बाद में, unbiased करीके से, ये सभी operations handle होंगे, जो की अभी biased हो रहे हैं, यही है simple-simple ONDC की definition, फिलाल में, अभी ये pilot mode पे है, अभी pilot mode में, almost 7-8 states में, ये government run कर रही है, जैसे ही ये launch होता है, अब launch तो हो चुका है, बट August में, फुल फ्लेज में, ये fully operational हो जाएगा, जिससे कि हम लोग भी इसके उपन में register कर पाएंगे, और इसका फायदा उठा पाएंगे, तब मैं एक फुल फ्लेज और इसके up-to-date videos लाते रहूंगा, आगे के videos में हम लोग देख ये हर seller को जो एक local seller हो गया, एक regional seller हो गया, किसी भी seller को ये अनबायस तरीकी से sale देने के लिए मदद करेगा, ये gym के साथ में भी integrate रहेगा, तो tenders हो, कुईसी भी material की requirement हो, कोई भी seller हो, वो local हो, कोई भी seller हो, उसको अनबायस तरीकी से sale मेलेगा, तो यही था दूस्तों आज होती लेट आ चुका है, तो अभी regular videos आते रहेंगे, आपको भी पता है दोस्तों, multi-dasking के वज़े से हम लोग time नहीं निकाल पाते, that's why कही ना कही पे हम लोग मार खा जाते हैं, so मिलता हूँ अगली video में, thank you so much for watching this video, bye bye